पोरोना महामारी के समाप्थ होने के बाद दिपावली का त्युहार आया किन्तु इस बार रेलवे में जो यात्रियों का रशुना था वह दिखाई नहीं दिया ट्रेनों में यात्रियों के संख्या जो दिपावली पर्व पर होनी थी वह संख्या कम दिखाई थी किन्तु इंदोर से पटना या बिहार की तरफ जाने वाली गाड़ियों में जबरदस्त भीर होने के कारण ट्रेनों में कोच बढ़ाया जा रहा है जनसंपर्क अधिकारे जितेंद्र कुमार जयंत ने जानकारी देते हुए बताया कि छट पर्व के चलते बिहार प्रदेश में लोगों का जाना भारी मात्रा में हो रहा है जिसके चलते ट्रेनों में जगह की दिक्कती हो रही है जिन ट्रेनों में 24 बोगी नहीं है उनमें बोगियां बढ़ाई जा रही है और ट्रेनों में COVID-19 से संबंद सभी नियमों का पालन भी किया जा रहा है इसलिए पटना जाने वाले यात्री अपने यात्रा सुरक्षित्व अच्छे तरीके से करें इसका रेलवे पूरा पूरा खयाल रख रहा है जिस ट्रेन के अंदर 24 कोच नहीं है उसमें अडिस्टनल कोच लगा कर लोगों को आरक्षिन प्रदान करें और लोगों की यात्रा सुक्म है और सुरक्षित हो तो यह प्रशासन सभी चीजों को ध्यान में रखते हूं कोबिट-19 के नियमों की पालन करते हुए अभी भी सोसल डिस्टेंसिंग और मास्क लगा हुआ है या नहीं इसका भी अनपालन होना चाहिए साथ में धर्मल स्कैनिंग के द्वारा भी लोगों को चेक किया जा रहा है तो फुल मिलाकर कोशिश की जा रहे है कि जो भी लोग बिहार साइड में जाना चाहते हैं वो अच्छे से जाएं और अपने घर पर सुरक्षित पहुंचें जितें कुमार जैंत वरिश जन्सम पर अधिकरी पर्श्रम रेलबें दौर